Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पर और आज हम बात करने वाले हैं कि हम इतिहास को कैसे टैकल करें तो इतिहास में क्या प्राब्लम साती है सबसे पहली प्राब्लम है आप लोगों की डेट्स याद कैसे करें यही तीन question आप लोगों ने मुझे पूछे थे तो उनी चीज़ों पर मैं आप लोगों को बता रहा हूँ आप अपने questions comment box में लिख सकते हैं अगर time मिलता है तो मैं जरूर उन चीज़ों को आप लोगों को वीडियो के थुरू answer जरूर करूँगा तो अब चलते हैं next section है जिसमें कि मैंने ये तीनों चीज़ों के बारे में लिखा है तो पहली चीज़ है आप लोगों का dates और years तो इसमें आप लोगों सबसे पहले एक series maintain करनी के कोशिश करनी है अभी जो हिमानी मैडम की कल की वीडियो हम लोगों ने public की थी कल नहीं परसों की जब इसे मैं publish करूँगा तो शायद एक दिन बाद ही कर पाऊंगा तो वो series आप लोगों को देखा होगा कि modern history में हम लोगों ने पूरी तरीके से एक series बना लिया आप पूरे 100 years की series आप लोगों ने बना दी तो ना तो आप लोगों को याद होगी और फिर से वही history वाली बात आ जाएगी बोरिंग आप लोगों के लिए काम हो जाएगा तो आप लोगों को करना क्या है कि एक मोटी मोटी पहले एक series बना लेनी है जैसे कि आप एक मोटी series का मतलब यह है कि जो important चीजे हैं जैसे आप 05 कर सकते हैं 06 अब देखिए आप जब भी मुझे वीडियो में भी देखेंगे या जब मैं पढ़ाता हूं तो उसमें भी आप लोग एक चीज ध्यान देंगे कि मैं कभी भी 1905, 1906 इस तरह से चीजों को नहीं बोलता हूं उसका reason क्या है कि जो 1900 होता है यह important नहीं होता है अठारा सो क्या नहीं है important नहीं है आप लोगों का आप लोगों पीछे का जो 05 है या हम कहें 48 है 47 है यह ज्यादा चीजे important होती है और जब आप 1905, 1906 इस तरह से क सो जो होता है न वह आपको यह वाला फैक्ट भूला देता है और इसका इवेंट से आप लोगों connection नहीं बन पाता अब connection के लिए मैंने आप example लिखा हुआ है और एक shortcut ट्रिक यह भी है कि जब भी आप नेम याद करें तो आप लोग क्या करें उसे उस year से कुछ चीजों से connection बना देें जैसे कि मैंने यह जीरो सैवन बनाया है तो जीरो सैवन में सूरत थीन चाहिए हम इस से स्थन बोलें तब तो मुझे 1900 याद करना ही क्यों है ठीक है अगर मुझे कोई और चीज़े जैसे 1857 की करांती के आसपास की कोई डेट याद रखनी है मुझे तो मुझे पता है कि 1800 की तो बात मुझे याद रखनी नहीं है कि वो 1800 में कोई चीज हुई होगी दो अगर आप हिस्ट्री को एक सीरी सो में कभी ये बात हो रही होगी तो हाँ मैं बात कर रहा था यहाँ पे correlation की यह correlation बहुत strong एक टूल है किसी चीज को याद रखने का किसी भी चीज को आप लोग अगर correlate कर लेते हैं अपनी date of birth से हो गया या किसी वर्ड से हो गया जैसे यहाँ पर मैं example दे रहा हूं को आप सा बात हुआ ठीक है और इसातरम हो था हो कांग्रेस में विभाजन हो गया अब विभाजन की अगर मैं बात करों तो सिधे सिधे आप लोग विभाजन की हम बात करें तो हाँ बात करें तो उस टाइम एक ही तो दल था वह था आपका क्या हो यह यह dzisiaj मतलब नेशनल कोंगरेस अपने आप में कर तो यह चल रही होगी तो यह क्या हो किया मैंने यहां पे कर दिया अभी मैं आप लोगों को पढ़ा नहीं रहा हूं टॉपिक मैं आपको ट्रिक्स को एक एक करके चीजें क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूं ग्रूप में भी मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं आप लोगों को अभी एक या दो ही वीडियो आप लोगों को मिल रह चाहिए वह इसलिए है कि अभी आप लोगों को नई नई चीजें जो ट्रिक्स हैं जैसे मैंने कहा स्पीड रेडिंग हो गया जो शाट ट्रिक्स हैं और मैप से हैं रिपिटीशन है और कार्ड से यह सारी चीज़ें आप लोगों को अभी अपने स्टडी में इन्वाल करने के थोड़ा बहुत टाइम चाहिए इसलिए हम आपको एक से दोई वीडियो दे रहे हैं फिर आपको पंद्रा से बीस दिन के बाद हम आपको तीन से चार वीडियो देली देंगे और उससे आप लोगों कहीं ने कहीं मटीरियल जादा होगा तो आप लोगों मेहनत भी जादा क करनी पड़ेगे उसको असाइमिलेट करने के लिए उसे डाइजेस करने के लिए तो तब तक आप लोग इन चीजों को क्या कर लीजिए अपने स्टडी में धीरे-धीरे इनको इन्वाल्व करना शुरू कर दीजिए तो नहीं बोलना चाहिए आपको इसे तेजी से अपने स शुब बताई कि आप लोगों को बनानी है सीरीज पनानी है मोटी मोटी सीरीज याद होग test है कि फॉर्ष मैंने आपको बताया सूरत विभाजन उसके बाद सिरीज या औगे चलते रहेंगे तक आ गया उससे पहले 10 11 का हो गया फिर 16 17 18 19 19 रॉलेट एक्ट आ गया बीस का हो गया ठीक है और 19 का जलिया वाला बाकांड हो गया अब क्या होगा जब आपकी एक सीरीज बन गई है ठीक है चलिए थोड़ा से नीचे आ जाता हूं क्योंकि यहां पर बहुत ज्यादा हौच पाच हो जाएगा यहां पर जैसे आपकी मोटी मोटी सीरीज आपकी बन गई अब आपको एक बार यह मोटी मोटी सीरीज अब यह लिटरली आपको यह सीरीज पे बनानी है अब यह पेस पर बना के आप क्या करेंगे अपने जहां पर स्टडी करते हैं वहां पर इसे चिपका दीजिए अब इ इस पर चलते जाएंगे अब सबोच किजिए कि मैंने कहा कि उनेस में आप लोगों का यह रॉलेट एक्ट आ गया एक तो और दूसरा आगया उननीस में जलिया वाला बागकांट ठीक है तो आप लोगों को पता रहेगा कि रॉलेट एक्ट पहले आया था जलिया वाला बागकांट बाद में आया था और जलिया वाला बागकांट जैसे हुआ था तो आप लोगों पता है कि उसके बाद जो नन कॉपरेशन हो गया था आप लोगों का वह वाला आपका 20 में इतने फ्लो में कभी-कभी फैक्ट कभी-कभी गडबड भी हो जाते हैं तो आप लोगों क्या हुआ यहां पर आपने असयो गांदोलन का जो है शुरुआत हो रही है और अब मैं क्या कर रहा हूं कि जैसे यह 19 है तो 19 में मैंने कितने फैक्ट कर लिए एक दो तो आपको इसी तरह से 20 में भी कोई 2 फैक्ट एड़ करने हो तो आप 2 कर सकते हूं तीन करने हो तीन क्या करना पड़ेगा एक सीरीज बनानी पड़ीगी और अपनी एक 1900-1800 करके याध करने की हैबिट को छोड़ दीजिये आपको simply आपको इस तरही से याद करना है जैसे 45 और 46 47 इस तरह से आप लोगों को याध रखना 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 दा डैकली और फिर उसको क्या आप लोगों को मैप के थुरू नहीं पढ़ सकते अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग मैप के थुरू हिस्ट्री पढ़ सकते हैं जैसे यह हम देखके चलते हैं कि ऊपर आपका यह लद्दाक हो गया आपका लद्दाक हो गया जम्मू कश्मीर हो गया और इधर अगर आप चले जाते हैं तो यह पाकिस्तान का पंजाब प्रामत है ठीक है तो यह इंपॉर्टेंट है इधर थोड़ा सा अंदर आएंगे तो यहीं पर आप लोगों को सूरत मिल जाएगा महरास्टा हो गया महरास्ट में आप लोगों का उस टाइम पर बॉंबे की हम बात करें जो पहला अदिवेशन था आपका कहा था बॉंबे में हुआ था ठीक है तो यहां पर मैं क्या करूंगा वन लिख लूँगा अब देखे मैंने अगर मैप में कहीं पर वन लिखा है जह आपको लोगों को आटमेटिकली याद रहेगा कि मैंने वन यहां पर लिखा था ठीक है तो यहां पर एक चीज़ तो हो गया फस्ट अब अगर हम फस्ट अदिवेशन की बात कर रहे हैं कॉंग्रेस की तो वह कब हुआ होगा जब कॉंग्रेस फॉर्म होगी कॉंग्रेस पिछासी ही होगा इसलिए मुझे फिचासी सिर्फ पिचासी याद रखना है यह बाकी जैसे मैं उन्नीस सो अठारा सो सत्रा सो बोलता हूं पीछे के फैक्ट मैं बूल जाता हूं मुझे नहीं पता आप लोगों का क्या हाल है तो आप लोगों को क्या करना है सिंप्ली 85 याद किया था कि 19 किलो का अमरित 19 किलो का अमरित कितनी किलो अमरित अगर आप देखेंगे 19 किलो अमरित आप लोगों के पास में क्या है रखा हुआ है इस तरह से आप लोग याद कर सकते हैं उसी के जस्ट बगल में अगर आप आएंगे तो यहां पर यह पंजाब राम्त हुआ शुरू था इस साइड को सिर्थ आप लोगों को यहां पर अनीश हो गया और यह कह यहастиे है हुआ इम बात करें कि फञिए 3 29 और 30 आप लोगों को ध्यान रखनाना यहां 19 39 कोरेलेशन बन रहे हैं न कहीं लिएक तो कोरेलेशन बन नहीं के साथ यहां पर पुनर सुराज या पूर्ण सुराज कि बात की गई थी पूर्ण सुराज मैं आपको सिर्फ एक आइडिया दे रहा हूं अभी आप लोगों को ठीक है कुछ चीजें याद हो जाएं तो बहुत ही बढ़िया है वलन गुड़ मैं अभी आपको खाली ट्रिक बता रहा वाला नौर्थ इस्ट है यह बीच का मिडिल वाला आपका पोर्शन है यह गुजरात हो गया आपका और नीचे यह मुंबई हो गया और नीचे वाला यह पोर्शन आ ठीक है तो अब मैं आपको अगर पूरा प्रॉपर तरीके से मैप बनाएंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा इसलिए मैंने इसको शॉट में आप लोगों को बता दिया अब देखिए इसी में यहां पर आपको 21 लिख लेना है देखिए यहां पर 21 कर लीजिए देखिए 21 85 29 30 अब क्योंकि यह 19 और 29 है त सेवन ठीक है तो जीरो सेवन है 21 85 29 30 19 अब देखिए यह मैं इस तरह से लिख रहा हूँ और आप लोगों कहीं कहीं इंट्रेस्ट आ रहा होगा इसमें कि कुछ नया हो रहा है अब इसी चीज को मैं आपको एक पेज में पढ़ा रहा होता पूरा थियोरी की तरह यह आप लो यहां पर लिख रहा हूँ देखिए यहां पर मैंने कितना लिखा है 16 अब आप अगर एक मैप बनाते हैं जैसे कि मैं आ जाता हूं नीचे ठीक है एक रफ मैप बना लेते हैं और फिर से मैं आप लोगों को पूसता हूँ कि कौन सी चीजे कहां पर मैंने लिखी थी क्या मैंने कौन सी चीज लिखी थी आइडिया यह देखे यह इंडिया का हम चार पार्ट मान लेते हैं यहां पर मैंने लिखा था 19 याद हो गया आप लोगों को 19 के ठीक बगल में मैंने लिखा था 39 ठीक है और 39 के नीचे मैंने लिखा था 30 और यह आपका पाकिस्तान में पढ़ सब्सक्राइब ना मेरी वीडियो देखते वे तो आप लोगों को ज्यादा इंटरेस्ट आएगा यहां मैंने कद लिखा था 07 लिखा और एक और लिखा था मैंने इसी के बगल में ओ लिखा था 21 प्या Pas 2020 थो होप्पुली क्या और लोगों यहां समय अब कोई बता सकता है क यहां पर कितना लिखा वाता है यहां पर आप लोगों का था 16 मैंने अब लोगों को भी बताए था उसके बाद आप लोग आ जाये सीधु इस कोने में यहां पर आप लोगों का है कलकत्ता यह हम कोलकत्त जो भी बोलना आप लोगों को अब टूढूआ जिरो आप देखिए और को रुलीशन बन गया देखे़ 6 07 यह आपका कलकत्ता हो गया यह आप लोगों को एक इक आमपा दे रहा हो फिर से बता देता हौ अभी पढ़ा नहीं रहा ओलेखो scripts आयेगा और और आप लिए इसको याद कर लेंगे अच्छे से उसके बाद चलिए आगे चलते हैं यहाँ पर इसके बीच में यहाँ पर आ जाईए और यह जो portion है आपका मद्यपर्देश का ठीक है और मद्यपर्देश या हम चलिए जगों के नाम हम अभी add नहीं करते क्योंकि अगर हम ज दीजिये तुकड़ों में तोरीए दीरे उन टूकड़ों को भरिए जैसे एक सीरीज सीरीज बनाईए और फिर उस सीरीज को पहले मोटा मोटा याद कीजिए फिर उसको आप लोग इनको भर्ये जैसे तो वन में आपके थरी इस यहां पर फैक्टब मिलते इन को भरते हु चलिए अब जैसे मैंने क्या किया यहां पर आप क्या क्या कर सकते हैं कि जैसे अमरित सर हो गया ठीक है तो आप लोगों को एक बार 19 29 30 इस तरह से आप लोगों को चीजे याद होती है अगर चली जाती है जैसे यहां पर 85 था देखे 85 के बगल में आप लोगों को मैं बता दू कि यह हो गया आपका 95 ठीक है तो अगर अब इतने इतने सारे जो अधिवेशन है वो आप लोगों को अगर याद हो गए तो मतलब काफी कम टाइम में आप लोग इनको याद कर सकते हैं ठीक है जैसे 39 में आपका forward blog बनाया था सुवाश चंदर बोश जी ने ठीक है अब देखि लिखा था 19 के बगल में क्या था आपका 29 था 29 के बाद क्या था आपका 30 था और अगर हम यहां पर आ जाते हैं इस तरफ को ठीक है तो यहां पर आप लोगों का हो जाएगा 16 ध्यान रखिए यहां पर आपका पुनर मिलाप होगा था उन लोगों का में दुबारा हो गया था देखें यहां पर 07 में तो बिछुड़ गए थे और यहां आ जाएंगे 16 में तो 16 में मिल गए थे तो यह connection बन गया अब बताईए यह यह चै था तो यहां पर कितना था आप लोगों कलकत्ता में यह था आपका यह साथ था तो यह कितना हो गया 6 हो गया इसके थोड़े से नीचे आप मॉंबई में आ जाई है मुंबई जो भी आपको बोलना है यहां पर आजाए 85 85 के बगल में क्या था आप लोगों का थोड़ा सा अगर आम नीचे आएंगे तो पूना वाला जो अदिवेशन हुआ थ देखेंगे अंदर तो वह आपका हो गया 95 तो 85 यह 95 इसके बगल में क्या था 21 अब आप अगर याद नहीं भी रहता है शुरुआत के लिए तो मैं बता दू कि 7 इंटू 3 कितना होता है 21 ही होता है तो इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं इसके अलावा हम लोगों क्या याद किया था यह जो 7 और 6 था यहां पर आप लोगों को याद रहना चाहिए थर्टी नाइन था थर्टी नाइन में आपका फॉर्वड ब्लॉक बनाता अब देखें यहां पे टूटा था यहां पर कॉंगरेज क्या हो गया था पुनर मिलाफ हो गया था और इसके बगल मे गया था यहां पर मान लिया गया था अंतिम लक्ष्य तो आप लोगों ने कभी सोचा नहीं रहा होगा मुझे लगता है बहुत सारी लोगों के साथ मैंने खुद नहीं सोचा था बस यह था कि स्टड़ी करते कि हम हिस्ट्री को अगर मैप के थूप पढ़ेंगे तो आप लोगों को हिस्ट्री बहुत इंट्रेस्टिंग लगेगी शॉट में इस तरह से आप लोग मैप बना सकते हैं ठीक है तो यह आप लोगों का हिस्ट्री का एक ट्रिक हो गया तो आप लोगों को शा टॉपिक पढ़ना है तो आप तुरंत उसे इंडियन मैप में भी एक बार सोचने के कोशिश कीजिए कि इसका कहां पर कौन-कौन सी चीज़े मिलेंगी जैसे कि एक और एक्जेंपल दे देता हूँ हए्याप लोगों को लेकिन एक ग्जैंपल और देता हूँ जैसे कि जंजाती आंदोलन होए थे तो जंजातीयां और उसके नीचे है आप लोगों का संथाल चीक है और संथाल के नीचे गोंड और यह हो गया आपका खोंड तो अगर आप लोग इसे देखेंगे यह इस तरह से एक मार्क खली इतना मार्क बनाना आप लोगों किस तरह से आता है जो खासी था खासी वह एक्षल में यह जंजाती थी ठीक है इनका विद्रो कहां पर हुआ था किस प्लेस में वाता तो यह था आपका मेगाले ठीक है रामकृष्ण मिशन अगर आप बात करें तो कहां पर है आप लोगों का वैस्ट बेंगल में आजाएगा यह वैस्ट बेंगल में आगया इसी तरह से हम श़बी के नाम लिख सकते हैं और बस एक लाइन हम लोग इस तरह से आगट देख लें मैप में कि खासी वैलूर मुंड़ा वैलूर मुंड़ा संथाल गोंड एंड कोंड इस के अलावा तीन और थे एक था राजिस्तान का मेर्स इसको आपको इस तरह से याद रखना है मेर्स मेर्स वैसे मैं आप लोगों वह भी खाली एक्जैम्पल दे रहा हूं और यह आप लोगों का भील भील कहां पर थे महाराश्च्ट में थे अब सुर्य मद्यपरदेश में थे और उसके बाद आप थोड़ा सा नीचे आजाएंगे वह जाएगा आपका कोली कोली महाराश्च्ट में थे यह कहां थे महाराश्ट तो एक यह हो गई आपके लाइन एक स्ट्रेट लाइन आप लोगों को याद अब आपको जंजाती आंद को रिलेटेड अगर पूरा चैप्टर पढ़ा है तो भी आप कन्फिजन होगा आपको कहीं न कहीं कि कौन सी चीज़े कहां पे थी लेकिन अगर आपने इसे बार बार आपको आपने इसे प्रैक्टिस किया मैप के उपर तो आपको यह चीज़ें दिखाई देंगी अभी मै मैंने कोर्स के बीच में मैपस यह सारे मैपस बना के डाले हुए और आप लोगों मिल जाएंगे सारे मैपस बीच में जैसे यह चैप्टर आएंगे तो मैपस के थुरू आप लोगों को यह सारी चीज़ें दिख जाएंगी और कुछ नई वीडियो मैं आप लोगों के पिक्चराइजेशन नहीं है मेंज कुछ भी चीजे दिखाई नहीं देती जब कोई पिक्चराइजेशन चीज नहीं हो रही है तो मुझे वो चीज याद नहीं होती है किसी किसी का ऐसा माइंड सेट होता है जैसा मेरा खुद का है अगर किसी चीज के पीछे लॉजिक नहीं ह किसी चीज के पीचे लॉजिक नहीं है तो मुझे मैं उसे चाहे हजार बार पढ़ लूँ मैं उसे नहीं पढ़ूँगा क्योंकि मैं भी साइंस के स्टूड़न रहा हूं पहले तो कहीं न कहीं ओ लॉजिक दिमाग में घुश जाता है और उसके बाद कोई चीज रटी नहीं से आपती तो कोई चीज रटी नहीं पाती है लेकिन कहीं न कहीं हमें युक्वालिफाइए करना है तो उसके लिए मैंने पिक्चराइजेशन मेठ़ड यूज किया है और पिक्चराइजेशन मेठ़ड मैप के तुरूँ करेंगे तो बहुत बेस्ट आपको जिओग्री के स सारस में अगले वीडियो में और तब तक के लिए गुडबाय टिखेयां